Hello guys, welcome back to our YouTube channel. This is Sejal Mishra. So guys, आज के टॉपिक के अंतर्गत हम हिंदी गद्य के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में चर्चा
करेंगे। तो चलिए और बिना देरी के हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि मैंने आप सबको जो हमारा सिलेबस था उसमें ही बताया था कि हमारा पहला टॉपिक क्या है, हिंदी कहा जो हिंदी गद्य उसके उद्भव और विकास को पढ़ना है। और उसमें हमारा पहला प्रश्न क्या है, हिंदी कहानी का उद्भव एवं विकास। आदिकाल से ही मानव में कहानी कहने एवं सुनने की प्रबल लालसा रही है। भारतीय साहित्य में वेदों, उपनिषद, बौद्ध जातकों एवं संस्कृत साहित्य में अनेक कहानियाँ देखने को मिलती है। ऋग्वेद, ब्राह्मण ग्रंथ एवं उपनिषदों में अनेक सांकेतिक कहानियाँ मिलती है। लौकिक संस्कृति साहित्य में भी कथा साहित्य की प्रधानता है। हिंदी की आधुनिकता कहानी, आधुनिक कहानी का जन्म वर्तमान युग की आवश्यकता के कारण हुआ। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है गाइस। क्या हिंदी की आधुनिक कहानी का जन्म वर्तमान की आवश्यकता के कारण हुआ है। अपने वर्तमान रूप में यह विधा अंग्रेजी साहित्य से होकर हिंदी में आई। ये देखिए, पहले अंग्रेजी में थी, उसके बाद हिंदी में आई, ठीक है। कहानी के पश्चात देशों में, मतलब जो हमारे पश्चिमी देश है उसमें क्या शॉर्ट स्टोरी, मतलब इंग्लिश में शॉर्ट स्टोरी कहा जाता है। और एडगर एलन पो को आधुनिक कहानी के जन्मदाताओं में प्रमुख माना जाता है। वैसे तो मतभेद है कि इन्हों इन्हें माना जाएगा, इस कहानी को माना जाएगा, लेकिन जो हमारा एडगर एलन पो है उनको आधुनिक कहानी का जन्मदाता में प्रमुख स्थान इनको प्राप्त है, ठीक है। हिंदी कहानी के विकास का अध्ययन करने के लिए हम उनकी समीक्षा इस प्रकार करेंगे। विकास, जो उसके विकास का स्तर है, हम सन वाइज देखेंगे। तो चलिए वो देखते हैं। इसमें पहला युग क्या है, विकास युग है, जिसको 1900 से 1911 ईस्वी तक लिया गया है, ठीक है। दूसरा हमारा प्रेमचंद्र युग है, जिसे 1911 से 1936 ईस्वी तक लिया गया है। तीसरा हमारा क्या है, पाक के स्वातंत्र युग, मतलब जो स्वतंत्रता से पहले का युग था उसको किसना 1936 से 1947 तक, और स्वातंत्र युग यानी 1947 से अद्यतन मतलब अब तक की जो है, मतलब कहानी पहले में आप अपने दादा उदाओं से भी सुना होगा, कहानी किस लिए कही जाती है, हमारी वर्तमान की जो आवश्यकता है, मतलब जो हम भटक रहे हैं, गलत राह पर चल रहे हैं, कहानी क्या होती है, हर कहानी का निष्कर्ष एक प्रेरणा और एक क्या होता है, एक कोई ना कोई मूल उद्देश्य होता है हमारे जीवन को सार्थक बनाने के लिए, ठीक है। आगे हम देखते हैं कहानी क्या है। कहानी जीवन का एक खंड चित्र मात्र है जिसकी घटना पाठकों को अवलंबित तथा गदगद करती है। ये हमारे जीवन का एक खंड चित्र मात्र है, एक खंड के चित्र की भांति है, जिसकी घटना पाठकों को, मतलब जो पढ़ता है उसको क्या करती है, अविलंबित, खुद की तरफ आकर्षक और गदगद मतलब प्रफुल्लित कर देती है, ठीक है। और इसकी इसकी उत्पत्ति किस लिए हुई, तो हमारी आधुनिक युग की आवश्यकता के कारण ही कहानी का जन्म हुआ है। अगला हमारा प्रश्न है, नई कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए। आधुनिक कहानी का मूल उद्देश्य जीवन की विसंगतियों का मनोवैज्ञानिक धरातल पर ग्रह गहन विवेचन, कुष्ठा, निराशा, हीनता तथा उद्देश्यहीनता को नया प्रकाश देना है। जो भी मतलब हमारे संसार में जितने भी निराशाएं हैं, निराशा है, उसी के लिए कहानी कही जाती है। क्या कि उस मतलब अगर हम कभी भी बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हैं तो हमको ऐसे लोगों का इंटरव्यू पढ़ना चाहिए, ऐसे लोगों की किस्से कहानी पढ़नी चाहिए जिससे हमें क्या हो, प्रेरणा मिले। तो ये क्या करती है, हमारे जीवन में नए प्रकाश का संचार कर देती है, ठीक है। चौथा हमारा प्रश्न है, कहानी कला के प्रमुख तत्वों का उल्लेख कीजिए। तो क्या होती है इसमें, कथा वस्तु होती है, चरित्र चित्रण होता है, कथोपकथन होता है, देश काल वातावरण होता है, भाषा शैली होती है और हर कहानी की एक न एक कोई मुख्य उद्देश्य तो होता ही है। अब पांचवा हमारा प्रश्न है, उपन्यास क्या है। तो उपन्यास में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उसे मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं, ठीक है। हम उपन्यास के बारे में अब देखते हैं। उपन्यास, उपन्यास शब्द उप अर्थात समीप, न्यास अर्थात थाती से बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ है मनुष्य के निकट लिखी हुई वस्तु, ठीक है। समीप और थाती मतलब जो भी हमारे पास जो सामान है, जो वस्तु है, उसका अर्थ ही उपन्यास को वही कहते हैं। साहित्य के संदर्भ में वह कृति जिसको पढ़कर ऐसा लगे कि यह हमारी ही कहानी है, मतलब खुद की कहानी है, उपन्यास कहना ले योग्य है। अंग्रेजी में नॉवेल, मतलब आप तो जानते हैं उपन्यास को नॉवेल कहते हैं इंग्लिश में, शब्द के लिए प्रयुक्त होता है। गुजराती में नवल कथा कहते हैं, मराठी में कादम्बरी और बंगला तथा हिंदी में इसे उपन्यास, इसी नावल के लिए प्रयोग किए जाने वाले शब्द हैं। तो आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है ना कि उपन्यास को हिंदी के अलावा और किस भाषा में उपन्यास कहा जाता है, तो बंगला भाषा में भी इसे उपन्यास कहा जाता है, गुजराती में नवल कथा और अंग्रेजी में नॉवेल कहा जाता है, ठीक है। छठवां हमारा प्रश्न है, हिंदी साहित्य में उपन्यास सम्राट किसे कहते हैं, तो किसे, मुंशी प्रेमचंद्र को। और इनकी कुछ रचनाएं हैं, जैसे क्या, इनकी रचना हमारी है गबन, गोदान आदि, ठीक है। अगला लास्ट हमारा प्रश्न है, उपन्यास के कितने तत्व होते हैं, नामोल्लेख कीजिए। तो विद्वान तथा साहित्यकारों ने उपन्यास के छह तत्व बताए, ठीक है। कथा वस्तु हमारी है, पात्र योजना है, संवाद है, देश काल एवं वातावरण है। अगला हमारा भाषा शैली और उद्देश्य है, ठीक है। तो ये उपन्यास के हमारे जो भी हैं तत्व हैं। तो गाइज अगला हमारा क्वेश्चन क्या है, नाटक है। तो नाटक की उत्पत्ति किससे हुई है, नट धातु से हुई है, जिसका अर्थ है अभिनय करना। तो ये जो क्वेश्चन है आठवां प्रश्न, यहाँ से मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो ये हमारी क्लास एक रिवीजन के तहत होगी, जिसमें मैं आपको जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं सब बताऊंगी। तो अगर आपका एग्ज़ाम रिटेन होगा फिर भी आपके लिए अच्छा है, और अगर आपका एग्ज़ाम रिटेन न हो के ओ एम जो हमारा ओ एम आर सीट पे होता है, M C Q multiple choice question का, अगर वो वाला एग्ज़ाम होगा तब भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि आप विस्तार पढ़ेंगे तो आप शॉर्ट्स भी कर लेंगे, ठीक है। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, ठीक है। और मैं वीडियो में अपने नेक्स्ट आपसे मिलूंगी, तब तक के लिए धन्यवाद।